को अब हम दोबारा क्लिनिकल फीचर्स को थोड़ा सा न्यूमरेट करें तो क्या है haemolytic anaemia reticulocytosis hyperbilirubinemia then patient को वेसोक्लूसिव क्राइसिस होगी एक्यूट चेस्ट सिंड्रोम होगा और क्या हो सकता है? और इस पेशेंट में लंग्स इन्वॉल्व हो सकते हैं priapism stroke retinopathy sequestration crisis aplastic crisis उसमें क्रॉनिक टिश्यू हाइपोक्सिया हो सकता है ऑर्गन डैमेज हो सकती है हाइपरस्थेन्यूरिया हो सकता है और कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे सेप्टिसीमिया मेनिंजाइटिस एच इन्फ्लुएंजी या न्यूमोकोकस निमोनिया का इन्फेक्शन हो सकता है। Then we are heading towards the diagnosis how you diagnose the sickle cell patient सबसे पहले आप उसके ब्लड में आपको क्या मिलेगा? ब्लड स्मीयर या कुछ भी बनाते हो। Sickling sickling of RBCs right ये तो हो गया। प्री नीटली कैसे डायग्नोज करते हैं हम? एमनियोसेंटेसिस करते हैं कोरियोनिक बायोप्सी करते हैं, ठीक है? एमनियोसेंटेसिस एंड कोरियोनिक बायोप्सी करेंगे तो उससे भी पता चल जाएगा फीटल डीएनए लो उसकी मतलब थ्रू एमनियोसेंटेसिस या कोरियोनिक बायोप्सी। ये तो पैदा होने से पहले की बात है। अगर बच्चा पैदा हो गया, फ़ौरन कैसे उसकी स्क्रीनिंग करते हैं हम? न्यूबॉर्न स्क्रीनिंग करते हैं। कैसे? सैंपल कहाँ से लेना है? हील स्टिक एट बर्थ पैदा होने से पहले डीएनए फीटल डीएनए देखने हैं आपने एमनियोसेंटेसिस कोरियोनिक बायोप्सी मेथड के थ्रू। न्यूबॉर्न स्क्रीनिंग हमने करनी होती है by heel stick method. And then वैसे आपने उसको अगर कोई एडल्ट हैं किसी भी, उसमें आपने सिकल सेल्स देखने हैं। ओके ट्रीटमेंट क्या है? क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नहीं सही बन रही है, हीमोग्लोबिन के ग्लोबिन चेन में कोई प्रॉब्लम, बीटा ग्लोबिन चेन में और पॉइंट म्यूटेशन है, मतलब डीएनए में ही प्रॉब्लम है कि सही से हीमोग्लोबिन को नहीं बना रहा, तो हमने डीएनए सिंथेसिस के इनहिबिटर्स दे देने हैं उस पेशेंट में। देन हाइड्रोक्सी यूरिया दो गया। हाइड्रोक्सी यूरिया के दो बेनिफिट्स होते हैं। पहला एच बी एफ का लेवल बढ़ा देता है, ठीक है। देन एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट होता है। एच बी एफ का लेवल बढ़ाने का फ़ायदा ये होता है कि जब एच बी एफ का लेवल बढ़ जाता है तो H B F H B S को पॉलीमराइज नहीं होने देता, एज मतलब एच बी ए भी नहीं होने देता, बट एच बी ए से ज़्यादा एच बी एफ इस चीज़ के लिए इफेक्टिव है कि वो तो बिल्कुल ही एच बी एस की पॉलीमराइजेशन नहीं होने देता है, ठीक है। दो किस्म के आपके पास inhibitor of DNA synthesis and hydroxyurea. अब हम एल ग्लूटामीन जो है उसको भी हाइड्रोक्सी यूरिया के साथ देते हैं कि ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम कर देता है। सबसे पहले क्या चीज़ थी? Inhibitor of DNA synthesis, hydroxyurea. अब आप एल ग्लूटामीन को हाइड्रोक्सी यूरिया के साथ दे रहे हो। देन स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन भी कर सकते हो आप और जीन एडिटिंग भी कर सकते हो। जीन एडिटिंग में एक आपके पास प्रोसेस है CRISPR technology. CRISPR C R I S P R CRISPR technology है। इसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन की स्विचिंग होती है। स्विचिंग का मतलब यह है कि हम ऐसा करते हैं कि आरबीसी ज़्यादा से ज़्यादा एच बी एफ प्रोड्यूस करें as compare to H B S. So in diagnosis sickle cells मिलेंगे। प्री नेटली आप उसकी फीटल डीएनए को देखते हो। न्यूबॉर्न स्क्रीनिंग में हील स्टिक मेथड होता है। ट्रीटमेंट में inhibitor of DNA synthesis, hydroxyurea क्या फ़ायदे हैं इसके, एक एच बी एफ का लेवल बढ़ाता है, देन एंटी इन्फ्लामेटरी इफेक्ट्स होते हैं। एल ग्लूटामीन को हाइड्रोक्सी यूरिया के साथ मिक्स करके देते हैं क्योंकि इसके ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। Stem cell transplantation and we have gene editing जिसमें क्रिस्प आर टेक्नोलॉजी है, एच बी स्विचिंग होती है, एच बी एफ ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। This is all about the sickle cell disease.